Hello everyone and welcome to my podcast my classroom. तो यहाँ हम फर्स्ट स्टैंडर्ड से 5th std तक सभी सब्जेक्ट्स कवर कर रहे हैं। तो आज की हमारी सीरीज़ है 5th std की Hindi की बुक Surabhi, जो ये टेक्स्ट कम वर्क बुक है और ये ICSE बोर्ड की बुक है। तो चलिए आज हम इसमें से एक लेसन पढ़ते हैं और ये है Jaisi Sangat Vaisi Rangat। क्या मतलब है इसका? We become like our companions. Jaisi Sangat, संगत का मतलब होता है कि आपका जो कंपनी होती है, वैसी रंगत, रंगत मतलब वैसा ही रंग हो जाता है। तो इसका मतलब है कि Jaisi Sangat Vaisi Rangat का जो अर्थ है वो ये है कि आपके जैसे, आ, जब बच्चे हम स्कूल में जाते हैं तो हमारी जैसी कंपनी होगी, हमारे जैसे फ्रेंड्स होंगे, हम ज़्यादातर उनसे ही बहुत कुछ सीखते हैं। वो हमारे फ्रेंड्स जैसे वो बिहेव करते हैं, हमारा बिहेव उनको देखकर ऑटोमेटिक मतलब बिना पता ही वैसा ही हो जाता है और हम वैसे ही बिहेव करते हैं या वो जैसे करते हैं, उनकी जैसी आदतें हैं, हम उन आदतों को अनजाने में ही अपना लेते हैं और उनके जैसे ही बन जाते हैं। अब इसका तात्पर्य यह है कि अगर हमारे दोस्त अच्छे होंगे, वो हमारी अ-, वो अच्छी अच्छी बातें करेंगे, उनके विचार अच्छे होंगे, तो हम उनके अच्छे विचारों को अपना लेंगे, उनकी अच्छी आदतों को अपना लेंगे और हम उनके जैसे ही बन जाएँगे। बट ऐसा भी होता है कि अगर हमारे दोस्त अच्छे नहीं हैं, उनके विचार अच्छे नहीं हैं, उनके सोचने का तरीका अच्छा नहीं है, मान लो वो अच्छे से पढ़ाई नहीं करते हैं तो और बार-बार पढ़ाई को टालते रहते हैं, तो हम भी ये सोचेंगे अरे तो जैसे वो बोलेंगे पढ़ाई करने से क्या फ़ायदा, या मैं कल कर लूँगा, या वो अपना होमवर्क टाइम पर नहीं करते हैं, तो हम उनसे सुन सुनकर हमें लगेगा कि हाँ ये भी ऐसे बोलते तो हम भी ऐसे करेंगे, तो हम भी अपना होमवर्क टाइम पर नहीं करेंगे, हम भी अच्छे से पढ़ाई नहीं करेंगे, तो और हम उनके जैसे ही बन जाएँगे। तो हमेशा कोशिश ये करनी चाहिए कि अपने जो फ्रेंड्स होते हैं, जो अ-, जिनके विचार अच्छे हों, जो अच्छी अच्छी बातें करते हों, जो पढ़ाई में अच्छे हों, उनके जैसा ही, उनके साथ ही हमें दोस्ती रखनी चाहिए, तो हम उनके जैसे ही बन जाएँगे। तो Jaisi Sangat Vaisi Rangat, Jaisi Sangat मतलब जैसी कंपनी वैसी ही रंगत, वैसे ही हम बन जाते हैं। तो इसमें कुछ शब्द हैं जो थोड़े मुश्किल हैं, तो उनका यहाँ पर इंग्लिश में मैं आपको, अ, मतलब एक्सप्लेन करती जाऊंगी कि उनका क्या मतलब है। जैसे बिछड़, जैसे Hindi में लिखा हुआ है बिछड़, बिछड़ना मतलब सेपरेशन, मार्ग मतलब वे यानी रास्ता, अचंभा यानी सरप्राइज होना, स्वर यानी जैसे जो हमारी अभी आवाज़ आ रही है, प्रणाम यानी किसी को सैल्यूटेशन जैसे होता है, नमस्कार करना, हेलो, हाय, आदर सत्कार मतलब किसी की रेस्पेक्ट करना, और प्रभाव उसका इम्पैक्ट जो होता है, उसका इफ़ेक्ट जो हमारे ऊपर पड़ता है, वो सब। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। बहुत समय पहले एक राजा था। एक दिन वह शिकार करने वन में गया। वन मतलब जंगल में गया। तो बहुत पहले की बात है कि एक राजा था और वह एक शिकार करने के लिए जंगल में गया। शिकार करते करते अचानक वह अपने साथियों से बिछड़ गया। साथी मतलब उसके जो साथ में थे उस टाइम, उनसे वह बिछड़ गया। वह अपने साथियों को खोजते हुए आगे बढ़ने लगा। अब राजा था, उसने सोचा चलो मैं उन साथियों को, उसके जो साथ आए हुए थे उनको देखता हूँ कि वो कहाँ चले गए हैं, और ऐसा करते करते वो आगे चलता चला गया। अभी वह कुछ ही दूर पहुँचा था कि मार्ग में उसे एक पेड़ पर एक तोता दिखाई दिया। जैसे वो जा रहा था तो उसे एक पेड़ था, अब वो जंगल था तो वहाँ बहुत सारे पेड़ थे, उस पेड़ पर एक तोता दिखाई दिया। तोता यानी पैरट। राजा को देखते ही तोता जोर जोर से चिल्लाकर बोला, मारो लूटो। राजा, आप सभी जानते हैं कि तोता हमेशा कॉपी करने में बड़ा माहिर होता है, बड़ा उस्ताद होता है, और उसके आसपास तोता जहाँ रहता है उसके आसपास जो लोग जैसे बोलते हैं वो उसको कॉपी करने लगता है। तो तोते ने जैसे ही राजा को देखा वो जोर जोर से बोलने लगा, मारो लूटो। तोते की बात सुनकर राजा को बहुत अचंभा हुआ। अचंभा यानी सरप्राइज। राजा ने जैसे ही तोते के से ये सुना कि तोता बोल रहा है मारो और लूटो, राजा को बड़ा आश्चर्य हुआ। वह वहां से थोड़ा और आगे बढ़ा तो कुछ ही दूरी पर उसे एक कुटिया दिखाई दी। लेकिन राजा ने उसके तोते को बात सुनकर वो सरप्राइज तो हुआ, लेकिन वो आगे चल दिया। आगे चला ही था कि उसे एक कुटिया दिखाई दी। कुटिया यानी छोटी सी एक झोपड़ी जैसी या हट या। वह कुटिया के पास गया तो उसने देखा एक वहां भी एक पेड़ पर एक तोता बैठा था। अब राजा वहां कुटिया वो छोटी सी हट के पास गया, वहां भी एक तोता बैठा हुआ था। जैसे ही तोते ने राजा को देखा वह मधुर स्वर में बोला, राम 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 राम। अब जैसे ही राजा उस तोते के पास गया या तोते ने राजा को देखा, उसने बोला राम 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 राम। तोते की आवाज़ सुनकर एक ऋषि कुटिया से बाहर आए। जैसे ही तोते ने बोला राम राम, तो वहां एक ऋषि यानी एक जंगल में जो एक साधु संत थे वो उस कुटिया से, उस अपनी छोटे से घर से बाहर आए। ऋषि को देखकर राजा ने उन्हें प्रणाम किया। अब वो क्योंकि एक साधु संत थे तो राजा ने उनको प्रणाम किया और अपने बारे में बताया और उन्हें बताया कि वो कौन है और कैसे यहाँ तक पहुँचे हैं।
ऋषि ने राजा का आदर सत्कार किया। ऋषि ने, क्योंकि वो राजा थे तो राजा, ऋषि ने उनका आदर सत्कार यानी उनको रेस्पेक्ट किया, उनको बिठाया, पानी पिलाया। ऋषि के साथ बातें करते हुए राजा अचानक उन दोनों तोतों के बारे में सोचने लगे। जब ऋषि राजा से यहाँ बात कर रहे थे तो उन राजा को अचानक ही ध्यान आया उस तोते के बारे में। राजा को सोच में मग्न देखकर ऋषि ने पूछा, क्या बात है महाराज, आप किस सोच में डूबे हैं? राजा जैसे ही सोचने लगे तो ऋषि ने पूछा, क्या बात है महाराज, आप क्या सोच रहे हैं? राजा बोला, ऋषिवर, आज मैंने दो तोते देखे, दोनों की बोली में जमीन आसमान का अंतर है। तो राजा ने बताया कि हे ऋषिवर, आज मैं दो, मैं जंगल से जब आ रहा था तो एक तोता वहाँ देखा और एक तोता यहाँ आपकी कुटिया के पास देखा जो बोल रहे थे, और दोनों की बोली में जमीन, यानी जो दोनों बोलते हैं वो जमीन आसमान का अंतर है। थोड़ी देर पहले जंगल में मुझे जो तोता मिला वह मुझे देखते ही चिल्ला चिल्ला कर बोला, मारो लूटो। परंतु आपकी कुटिया के बाहर बैठा तोता मुझे देखकर राम राम कहने लगा। मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है कि इन दोनों में इतना अंतर कैसे हो सकता है। राजा जो सोच रहा था कि दोनों हैं तो मतलब पैरट हैं, मतलब एक तरह के वो पक्षी हैं, पर उन दोनों में इतना अंतर कैसे हो सकता है कि एक राम राम बोलता है और एक बोलता है मारो और लूटो। राजा की बात सुनकर ऋषि मुस्कुरा दिए और बोले, यह सब संगति का प्रभाव है। जैसे ही राजा ने बताया तो ऋषिवर ने कहा कि यह सब संगति यानी कंपनी का इफेक्ट है। वे दोनों तोते भाई हैं, दोनों ही तोते मतलब आपस में भाई हैं। पहले वे दोनों इसी कुटिया में रहते थे, दोनों मेरे पास ही रहते थे, परंतु एक दिन कुछ डाकू आकर एक तोते को अपने साथ ले गए। तो कुछ डाकू वहाँ पर आए और एक तोते को अपने साथ ले गए। डाकुओं के साथ रहने से वह उनके जैसी बोली बोलने लगा। दूसरा तोता मेरे पास ही रहता है और मेरे जैसी भाषा ही बोलता है। क्योंकि एक तोता डाकुओं के साथ रहता है तो डाकू बोलते हैं सबको कि मारो और लूटो, जो भी उन्हें दिखाई देता है, तो वो तोता उन, वो यही सुनता है सारा दिन, तो वो उनकी जैसे ही बोली सीख गया और बोलने लगा। और दूसरा तोता ऋषिवर के साथ रहता है। अब जो भी वहाँ आता है ऋषिवर उस सबको ये बोलते हैं राम राम, तो वो तोता राम राम सीख गया। ऋषि के बात सुनकर राजा बोला, ऋषिवर, मुझे आज यह बात समझ में आई है कि संगति का हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है। जैसे ही राजा ने ये सुना तो राजा ने को ये बात समझ में आ गई कि जो भी हमारी कंपनी होती है उसका हमारे जीवन पर कितना बड़ा प्रभाव पड़ता है। तो इससे हमें जो शिक्षा मिलती है कि हमें अच्छे लोगों के साथ रहना चाहिए।
बच्चों, हमेशा अच्छे दोस्त अच्छे दोस्त बनाओ और उनसे तुम कुछ अच्छी बात सीखो और उन्हें अपनी कुछ अच्छी बात सिखाओ। और जिनकी जो कुछ दोस्त या कुछ ऐसे लोग मिलते हैं कि जिनकी बातें आपको अच्छी नहीं लगती, जो अच्छी बातें नहीं बोलते, ख़राब बातें बोलते हैं, उन लोगों से दूर रहना चाहिए, नहीं तो आप भी उनके जैसे ही बन जाओगे। तो यही है Jaisi Sangat VAISI RANGAT. तो चलिए मिलते हैं अपने अगले दूसरे एपिसोड में। और आप मुझे प्लीज़ कमेंट में लिख दीजिए कि आपको कौन-कौन सी बुक्स, कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, उनमें अंदर क्या समझ में आता है या आप कुछ क्या और मुझे एक्सप्लेन करना चाहिए, तो वो सभी मैं कवर करने की कोशिश करूँगी। और if you like, अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो please like, share and subscribe my channel. अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और अच्छी-अच्छी बातें सीखिए। तब तक के लिए अच्छे से पढ़ते रहिए। Bye bye.